हेलो एवरीवन, यह है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आज हम सॉल्व करेंगे वेरिफिकेशन एग्जांपल 3 staad pro. तो staad pro की हेल्प में अगर आप जाओगे तो कंटेंट में आपका ब्रिटिश एंड अमेरिकन एग्जांपल्स दिए हैं एंड वेरिफिकेशन प्रॉब्लम दिए हैं। तो हम अमेरिकन वेरिफिकेशन प्रॉब्लम में प्रॉब्लम नंबर 3 फर्स्ट और सेकंड हम सॉल्व कर चुके हैं प्रीवियस वीडियोस में। एग्जाम्पल नंबर 3 पे जाते हैं। इसमें कैंटिलीवर प्लेट एलिमेंट, एलिमेंट जहाँ पर आ जाता है वर्ड, इसका मतलब वो एक प्लेट है, यानी कि वो प्लेट से बनेगी। तो ऑब्जेक्टिव क्या है आपका, deflection moment of the plate bending in finite element. ये एक कैंटिलीवर प्लेट है, उसके हमें बेंडिंग मोमेंट और डिफ्लेक्शन कैलकुलेट करना है। ये हमारा ऑब्जेक्टिव है, डिस्क्रिप्शन है आपके प्रॉब्लम्स का, ठीक है। एक प्लेट है जो एक साइड में फिक्स है आपकी, एक साइड आपकी फिक्स है, ये फिक्स सपोर्ट, और ये प्लेट है, इस प्लेट की कुछ थिकनेस भी होगी और एक साइड से इसमें प्रेशर लग रहा हुआ है। और इसका जो एक स्पैन है 50 एम एम का है, इसी तरह से 6 स्पैन है और यहाँ पे 2 स्पैन है। यहाँ पे देखिए, यहाँ डिफ्लेक्शन दिया हुआ है, यहाँ पे डिफ्लेक्शन दिया हुआ है थियोरेटिकल कैलकुलेशन 18.51 mm और मोमेंट दी हुई है 22.5 इंटू टेन की power six newton M M. Hand calculation यही हमें स्टैट से निकाल के वेरीफाई करनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Staad Pro ओपन किया, न्यू प्रोजेक्ट करने के बाद सबसे पहले हम देखते हैं इस प्रॉब्लम में आपके 6 पैनल हैं 50 एम एम के। क्योंकि ये प्लेट एलिमेंट है तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, इसको बीम से बना लेते हैं, उसके बाद प्लेट बनाएंगे, फिर बीम डिलीट कर देंगे। एक तरीका है, एक दूसरा तरीका भी है, देखिए कैसे बनाते हैं। मैंने एक जॉइंट बनाया, इस जॉइंट को मैंने सेलेक्ट किया और ट्रांसलेट किया एक्स में कितना 50 एम एम, 50 एम एम लिंक किया, ओके। अब इसको ट्रांसलेट किया मैंने जेड में, सॉरी वाई में 50 एम एम। एक ये पैनल बन गया 50 बाई 50 का। अब यहाँ पे मैंने क्या किया, प्लेट बनाई यहाँ से। प्लेट बनाने के बाद मैंने बीम्स को सिलेक्ट करके डिलीट कर दिया कीबोर्ड से। अब प्लेट कर्सर से हमें इस प्लेट को सिलेक्ट करना है और इसको ट्रांसलेट करते हैं हम। 6 पैनल थे ना, तो 5 पैनल करते हैं, 0.050 एम एम पर 5 पैनल, 1 2 3 4 5, एक पहले से है। अब इस पूरे को सिलेक्ट करते हैं और Z direction में Y direction में करते हैं 1 पैनल, तो इस तरह से हमारे पास पूरा एक पैनल आ गया है, ठीक है। इसको एक बार रेंडर व्यू में देखते हैं तो इस तरह से। नेक्स्ट देखते हैं इसमें क्या गिवन है आपका। और के प्लेट की थिकनेस 25 mm प्रोवाइड कर देते हैं। जनरल प्रॉपर्टी यहाँ पर आपके थिकनेस सेव कर लेते हैं इसको, thickness 50 mm, zero point zero five zero, concrete material, add, close, assign to view, ये पूरे स्ट्रक्चर पे जाएगा। नेक्स्ट है सपोर्ट, देखते हैं प्रॉब्लम में क्या दिया हुआ है। एक सपोर्ट, दो सपोर्ट, थ्री सपोर्ट, फिक्स। तो हमने यहाँ पे एक सपोर्ट क्रिएट की फिक्स और इसको अप्लाई किया है यहाँ पर फिनिश। नेक्स्ट इन्होंने क्या किया है, 5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर का यूनिफॉर्म प्रेशर लगाया है एक साइड से, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, load, dead load, close. Dead load के अंदर हम सेल्फ वेट ऐड नहीं करेंगे क्योंकि ये जो रिजल्ट है हमारे केवल एक प्रेशर की वजह से है, तो इसलिए हमें उस प्रेशर को ही निकालना है। ये डायरेक्शन आपकी हम लगा देते हैं पॉजिटिव जेड, और यहाँ पे है आपका कितना, 5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। अगर हम 5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर लेते हैं तो उसको कन्वर्ट कैसे करेंगे, किलो न्यूटन मीटर स्क्वायर। देखिए कैसे करेंगे, staad pro के अंदर एक कैलकुलेटर भी होता है आपका, ये रहा यूनिट कन्वर्जन। अब हमें क्या करना है, प्रेशर को कन्वर्ट करना है, यूनिट चाहिए हमको। अभी जो हमारे पास है वो है मीटर लेंथ और फोर्स है किलो न्यूटन, और यहाँ पे हमें किस में चाहिए, मिलीमीटर और न्यूटन। ओके, यहाँ पे अगर हम उल्टा करना पड़ेगा, मैं यहाँ मिलीमीटर न्यूटन और यहाँ पे मीटर किलो न्यूटन। अगर हमें 5 चाहिए तो हमें 5000 डालना होगा, ठीक है। तो dead load, add, plate load, plate pressure 5000, Z direction, add, close, इसको अप्लाई कर देते हैं। ये देखिए। अच्छा, एक चीज़ और इसमें बताएंगे, देखिए एरो का साइज़ इतना बड़ा आ रहा है, इसको छोटा कैसे करते हैं, इसके लिए यहाँ पे जाना है आपको, यहाँ पे स्केल, यहाँ पे अप्लाई इमीडिएटली कीजिए, और ये क्या है, किसके एरो है, प्रेशर के, लोड के प्रेशर। यहाँ पे इसको इंक्रीज करते हैं वैल्यू को, ये देखिए जितना आपको चाहिए उतना कर लीजिए। स्केल छोटा किया है हमने उसके एरो का, ना कि लोड कम किया है। अब आप समझ गए किस तरह से लोड लग रहा है। अब इसको एनालाइज कर देते हैं।
Two errors, output open होगा, इसमें एरर देख लेते हैं। Check if analysis command is out of order और missing case number 1, check the data carefully. हम, हम एडिटर में जाते हैं और चेक करते हैं। ओके, हमने जो एनालिसिस एंड प्रिडिक्ट किया था ऑल, ये हमारा ऐड नहीं हुआ है करेक्टली, अब आ गया देखो यहाँ पे क्लोज। अब एनालाइज करते हैं, डन। अब डिफ्लेक्शन चेक करते हैं, बेंडिंग मोमेंट चेक करते हैं, ठीक है। पोस्ट प्रोसेसिंग में चलते हैं, यहाँ पे ये डिफ्लेक्शन आ रहा है तो पहले डिफ्लेक्शन ही चेक कर लेते हैं। तो यहाँ रिजल्ट में जाना है, व्यू वैल्यू, बीम और डिस्प्लेसमेंट। तो maximum displacement in Z direction, node number this 21 पे 22.77 एम एम, और जबकि हमारी प्रॉब्लम में कितना आ रहा है 18.1। Okay, 18.1। Maximum deflection is equal to W L Q upon eight E I. Okay, W उन्होंने क्या लिया है इधर देखते हैं, इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। मैनुअली कैलकुलेशन में उन्होंने डाटा क्या लिया है, डेफ्लेक्शन का इन्होंने इक्वेशन लगाई है W L Q upon eight E I. तो देखिए जो ई है इसमें वो भी हमें इसके अकॉर्डिंग लेना होगा, यानी कि टू टेन इंटू टेन की पावर थ्री, और इन्होंने जो लिया है डब्ल्यू, डब्ल्यू उन्होंने निकाला है, एल है इसकी थ्री हंड्रेड एम एम, ठीक है। डब्ल्यू कैसे निकाला है, size into thickness, area into thickness. Okay, ठीक है। तो हमें इसका ई कन्वर्ट करना होगा इस तरह से। हम स्टैट में जाएंगे, एडिटर में जाएंगे और ई रहा, यहाँ पे इन्होंने ई कितना लिया है 210 इंटू टेन की पावर 3। तो यहाँ पर हम कर देते हैं 210 और 10 की पावर 3, सेव। अब एनालाइज कर देते हैं।
फाइल क्रैश हो गई थी, दोबारा ओपन किए हमने। ई हमने चेंज किया था, ई चेंज करने के बाद हम एनालाइज करते हैं इसको। अब हम जाते हैं पोस्ट प्रोसेसिंग में और हम यहाँ पे देखते हैं मैक्सिमम डिफ्लेक्शन दिस नोट 18 पॉइंट ठीक आ रहा है। और बेंडिंग मोमेंट भी चेक करते हैं। कंटेंट में हमने गए थे और यहाँ पे एप्लीकेशन अमेरिकन वेरिफिकेशन इसमें थर्ड, यहाँ पे हमारा डिफ्लेक्शन आ रहा है 18.51 मैक्सिमम और यहाँ पे आ रहा है 18.15 और बेंडिंग मोमेंट कितना आ रहा है, बेंडिंग मोमेंट 22.5। तो बेंडिंग मोमेंट भी चेक कर लेते हैं हम। Result, view value, bending moment, plate, bending moment कौन सी है इसमें, मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट। तो मैक्सिमम जो डिफ्लेक्शन आ रहा था अगर हम प्रॉब्लम में देखें तो 18.1 आ रहा है। इसको हम स्टैड में कैसे देखेंगे, हमने पोस्ट प्रोसेसिंग में गए और हमने report sorry result view value, यहाँ पे नोड का रिजल्ट और ग्लोबल जेड डायरेक्शन में हम देखेंगे तो देखिए 18.15 आ रहा है मैक्सिमम डिफ्लेक्शन और यहाँ पे आ रहा है 18.12। अब बेंडिंग में 22.2 जो आ रहा है, इसके लिए हम मॉडलिंग में जाएंगे, पोस्ट प्रोसेसिंग रिएक्शन, और रिएक्शन में यहाँ पर देखिए आप bending moment, bending moment by 22.5 kilo newton per metre, और अगर हम इसमें देखें तो 22.5। तो हमारा रिजल्ट वेरीफाई होते हैं मैनुअली वर्सेस staad Pro. तो आज का ये वेरिफिकेशन एग्जांपल नंबर 3 था। इसके बाद नेक्स्ट होगा आपका कैंटिलीवर बैंड प्लेट और उसके बाद बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। तो आज के लिए फिनिश करते हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें, जिससे आप आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.